दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ औरत के ऐसे तीन कमजोरियों के बारे में जिसका फ़ायदा उठाकर कोई भी औरत से कोई भी काम कराया जा सकता है। तो दोस्तों, अगर आप जानना चाहते हैं कि वो औरत की कौन सी कमजोरियां हैं तो जानने के लिए आज के इस वीडियो को पूरा देखें। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं आज के इस वीडियो को। औरत की सबसे पहली कमजोरी है भावुक स्वभाव। दोस्तों, ज़्यादातर औरतों का स्वभाव बहुत ज़्यादा भावुक होता है। ये औरतें बहुत जल्दी किसी पर भरोसा कर लेती हैं, किसी के बातों में बहुत जल्दी ही आ जाती है। ये औरतें सही गलत का पहचान नहीं कर पाते। बहुत सारे लोग ऐसे औरतों का फ़ायदा उठाकर, उनके भावुक स्वभाव का फ़ायदा उठाकर कोई भी गंदा काम करवा लेते हैं और उनके इन स्वभाव की वजह से कोई भी उनको बड़ी मुसीबत में फंसा सकता है। इसीलिए भावुक स्वभाव औरत की एक कमज़ोरी है। औरत की दूसरी कमज़ोरी है लालच। दोस्तों, आप मानो या ना मानो, औरत के स्वभाव में लालच होता ही है। आचार्य चाणक्य कहते हैं कि नागिन नागिन जो सांप है, सांप में जितना जहर होता है, एक औरत में उतना ही लालच भरा हुआ होता है। और वो लालच किसी भी चीज़ का हो सकता है। पैसों का लालच हो सकता है, गहनों का लालच हो सकता है, खाने पीने का लालच हो सकता है। दोस्तों, औरत को लालच में फंसाकर कोई भी अपना मनचाहा काम करवा सकता है। औरत अपने लालच में आकर कोई ना कोई बड़ी मुसीबत में फंस सकती है। इसीलिए औरतों को अपने लालच पर नियंत्रण रखना चाहिए। औरत की तीसरी कमजोरी है डर। दोस्तों, औरत कितना ही बहादुर क्यों ना हो, उनके मन के कोने में कहीं ना कहीं थोड़ा सा डर तो छिपा हुआ होता है, क्योंकि बचपन से ही लड़की के माता पिता लड़कियों को यही सिखाते हैं कि देख बेटी, अगर तूने कुछ गलत किया तो तेरी भी इज्जत जाएगी, साथ में हमारी भी इज्जत चली जाएगी। तो दोस्तों, इसीलिए औरत के स्वभाव में डर बचपन से ही होता है। इसीलिए कोई भी आदमी औरत को कोई ना कोई डर दिखाकर कोई ना कोई गलत काम करवा सकता है या फिर उनको किसी बड़ी मुसीबत में फंसा सकता है। तो दोस्तों, ये थी औरत की सबसे बड़ी कमजोरियाँ जिसका फ़ायदा उठाकर कोई भी बुरा आदमी उनसे कोई भी बुरा काम करवा सकता है और औरत को मुसीबत में फंसा सकता है।